नमस्कार, मैं हूँ शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में शादी से पहले अनिवार्य होगा एचआईवी टेस्ट। विश्व एड्स दिवस हर साल एक दिसंबर को पूरी दुनिया में मनाया जाता है। इसका मकसद एचआईवी के बारे में जागरूकता फैलाना होता है। बता दें, इस दिवस के मौके पर भारत के कई राज्यों में जागरूकता कार्यक्रम किए जा रहे हैं। इसी क्रम में झारखंड की राजधानी रांची में भी कार्यक्रम हो रहे हैं। झारखंड सरकार शादी से पहले एचआईवी टेस्ट कराने की अनिवार्यता के नियम को लागू करने को लेकर विचार कर रही है। झारखंड के स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि शादी से पहले लड़का लड़की एचआईवी टेस्ट कराए, इसके लिए आवश्यक प्रावधान बनाने पर सरकार विचार कर रही है। लेकिन किसी भी कानून को लागू करने से ज़्यादा जरूरी यह होगा कि लोग खुद इसके बारे में जागरूक हो। केंद्र ने ऐसे लोगों पर प्रहार किया है जिनकी बदौलत देश चलता है, सीएम हेमंत। झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren ने किसान आंदोलन को लेकर केंद्र सरकार पर निशाना साधा। झारखंड मंत्रालय में सीएम ने कहा कि आज देश के अन्नदाता सड़क पर है, उनके सड़क पर होने से देश की भयावह स्थिति का अंदाजा लगाया जा सकता है। केंद्र सरकार ऐसे लोगों पर प्रहार किया है जिनकी बदौलत देश चलता है, देश के लोगों का पेट भरता है। ये दुखद और चिंता का विषय है। आपको बता दें कि जल्द ही झारखंड में हेमंत सरकार का एक साल पूरा होने वाला है। इस मौके पर सरकार जनता के सामने साल भर के कामकाज का लेखा जोखा पेश करने की तैयारी कर रही है। दो दिसंबर से अठारह दिसंबर तक ये समीक्षा बैठक चलेगी। मैट्रिक इंटर के छात्रों के लिए लर्नेटिक ऐप तैयार, मुख्यमंत्री तीन को करेंगे लॉन्च। झारखंड में लर्नेटिक ऐप के जरिए मैट्रिक व इंटर के स्टूडेंट पढ़ाई करेंगे। राज्य शिक्षा परियोजना ने इस खास ऐप को छात्रों की सुविधा के लिए तैयार किया है। इसका लाभ लेने के लिए छात्रों को रकम चुकानी नहीं पड़ेगी। बता दें, मुख्यमंत्री hemant soren तीन दिसंबर को ऐप को लॉन्च करेंगे। छात्रवृत्ति मामले की जांच में केंद्र सरकार से मदद लेगा कल्याण विभाग। अल्पसंख्यक छात्रवृत्ति घोटाले की जांच में राज्य सरकार अब केंद्र से भी मदद लेगी। यह निर्णय जिला में संस्थानों और उसमें नामांकित और लाभान्वित होने वाले अल्पसंख्यक छात्र छात्राओं की सही संख्या निकालने में हो रही परेशानी को देखते हुए लिया गया है। कल्याण विभाग इसी सप्ताह केंद्रीय अल्पसंख्यक मंत्रालय को इसका प्रस्ताव भेजेगा और जांच के लिए लिस्ट उपलब्ध कराने की मांग करेगा। नक्सली दस्ते में रखे जा रहे टेक्निकल एक्सपर्ट। रांची पुलिस के हत्थे चढ़े नक्सलियों ने पूछताछ में बड़े खुलासा किए हैं। पुलिस को बताया गया है कि पीएलएफआई और माओवादी संगठन के लोग अब अपने दस्ते में टेक्निकल एक्सपर्ट भी रख रहे हैं। इसके जरिए वह दस्ते के दूसरे सदस्यों को मोबाइल, इंटरनेट और डिजिटल मीडिया के इस्तेमाल के बारे में जानकारी दे रहे हैं। जैसे जैसे तकनीकी आधारित जांच की तरफ पुलिस आगे बढ़ रही है, इन संगठनों के लोग अपने बचाव के तरीके भी खोज रहे हैं। बता दें, भारत की कम्युनिस्ट पार्टी माओवादी के कैंप में हर माह करीब दो बार टेक्निकल ट्रेनिंग को अनिवार्य कर दिया गया है, जबकि पीएलएफआई के दस्ते में माह में एक बार यह ट्रेनिंग हो रही है।
रांची में फरार वारंटियों पर होगी कार्रवाई। राजधानी रांची में फरार चल रहे वारंटियों पर पुलिस कार्रवाई की तैयारी में है। पुलिस मुख्यालय के आदेश के बाद और अपराध की वारदातों पर नकेल कसने के लिए वारंटियों की तलाश शुरू कर दी गई है। फरार वारंटियों की गिरफ्तारी के लिए एक टीम का गठन किया गया है, जो गिरफ्तारी के लिए लगातार छापेमारी करेगी। मौजूदा समय में रांची जिले के थानों में मौजूदा समय में पाँच हज़ार से ज़्यादा वारंटी लंबित हैं। मामले को लेकर रांची एसएसपी सुरेंद्र झा ने जिला के सभी थानों को निर्देश जारी किया है कि वह जल्द से जल्द थानों में लंबित वारंट की लिस्ट तैयार करे और इसकी जानकारी एसएसपी कार्यालय को उपलब्ध कराए। नई पेंशन योजना के विरोध में कर्मियों ने लगाया काला बिला। नई पेंशन योजना के विरोध में मंगलवार को विभिन्न विभागों में पदस्थापित कर्मचारियों ने काला बिला लगाकर काम किया। इस क्रम में कर्मियों का एक शिष्टमंडल चतरा उपायुक्त दिव्यांशु झा से मिलकर मुख्यमंत्री के नाम एक ज्ञापन सौंपा। कर्मचारी संघ के जिला संयोजक सुनील कुमार ने बताया कि झारखंड प्रांतीय समिति ने एक दिसंबर को सरकारी कर्मचारियों से एनपीएस के खिलाफ काला दिवस मनाने का आह्वान किया था। खूंटी जिला के आदिवासी नाबालिग छात्रा से सामूहिक दुष्कर्म। खूंटी जिला का आपराधिक ग्राफ लगातार ऊँचा होता जा रहा है। बता दें, आपराधिक घटनाओं में लगातार वृद्धि हो रही है। खूंटी जिला के कारा प्रखंड अंतर्गत कारा थाना क्षेत्र में गत सोमवार को पाँच युवकों द्वारा एक नाबालिग आदिवासी छात्रा का अपहरण कर उसके साथ सामूहिक दुष्कर्म किए जाने का मामला प्रकाश में आया है। घटना की जानकारी होने पर पुलिस ने त्वरित कार्रवाई करते हुए पीड़िता को बरामद कर लिया। इस संबंध में पुलिस ने चार युवकों को हिरासत में लेकर उनसे पूछताछ कर रही है। देवघर पुलिस की कार्रवाई से बचने के लिए साइबर अपराधी अपना रहे नया तरीका। देवघर के पाथरोल थाना क्षेत्र के संघरा, लेड़वा, बिल्ली, गोनिया, रूपवाद, पथरा आदि गाँव के संदिग्ध साइबर अपराधियों में देवघर जिला पुलिस की ताबड़तोड़ कार्रवाई से हड़कंप मचा हुआ है। संदिग्ध साइबर अपराधी पुलिस से बचने के लिए कई प्रकार के हथकंडे अपना रहे हैं। इसमें मोबाइल खो जाने की शिकायत के आवेदन देकर खुद को बचाने का उपाय निकाला जा रहा है। गिरिडीह के कई स्कूलों में भाकपा माओवादियों ने पोस्टरबाजी की। गिरिडीह के नक्सल प्रभावित निमिया घाट थाना क्षेत्र के मटियो बेड़ा सरकारी स्कूल एवं आसपास के इलाकों में भाकपा माओवादियों ने पोस्टरबाजी की है, जिससे ग्रामीणों में दहशत है। जानकारी के बाद पुलिस ने पोस्टर व पर्चे को जब्त कर लिया है। बता दें, नक्सलियों द्वारा छोड़े गए पर्चे में दो से आठ दिसंबर तक बीसवीं वर्षगांठ मनाने, नक्सलवाद के अग्रणी नेता चारू मजूमदार एवं कन्हैया चटर्जी को भावभीनी श्रद्धांजलि अर्पित करने की अपील की गई है। पर्चे में कहा गया है कि संगठन द्वारा पीएलजीए की बीसवीं वर्षगांठ दो दिसंबर से आठ दिसंबर तक मनाने की पुरजोर तैयारी है।
कृषि से जुड़े तीन कानून में किए गए संशोधन से देश की 80 प्रतिशत से अधिक आबादी प्रभावित होगी, रामेश्वर उरांव। झारखंड कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष रामेश्वर उरांव ने कहा कि कृषि से संबंधित तीन कानून में जो संशोधन किए गए हैं, उससे सिर्फ किसान ही नहीं प्रभावित होंगे, बल्कि इससे देश की 80 प्रतिशत से अधिक आबादी प्रभावित होगी। उरांव ने मंगलवार को कहा कि कोरोना काल के पश्चात देश दुनिया की आर्थिक गतिविधियों में जो बदलाव आ रहा है, उससे देश का एक बड़ा औद्योगिक घराना खुदरा व्यापार पर भी अपना प्रभुत्व कायम करने की कोशिश करने में लग गया है। पेंशन बहाली की मांग को लेकर पुलिसकर्मियों ने लगाया काला बिला। रामगढ़ जिला पुलिस एसोसिएशन के सदस्यों ने एक बार फिर पुरानी पेंशन योजना को बहाल करने की मांग की है। रामगढ़ जिला के तमाम पुलिस मेम्स एसोसिएशन के सदस्यों ने मंगलवार को काला बिला लगाकर विरोध जताया। एसोसिएशन के अध्यक्ष अनिल कुमार यादव ने बताया कि एक दिसंबर को ही राज्य सरकार ने पेंशन योजना को बंद किया था। मानव तस्करों के चंगुल से लौटी बच्चियों को मिलेगा कौशल प्रशिक्षण। मानव तस्करों के चंगुल से लौटी बच्चियों को कौशल प्रशिक्षण मिलेगा। साहिबगंज उपायुक्त राम निवास यादव ने ये बातें मंगलवार को कही। डीसी ने कहा कि बच्चियों का नामांकन कस्तूरबा गांधी विद्यालय में कराया जाएगा। साहिबगंज जिले से मानव तस्करी की शिकार बालिकाओं को झारखंड सरकार के निर्देश पर दिल्ली से एयरलिफ्ट कर रांची लाया गया था। अपराध पर अंकुश लगाने में सरकार विफल, रघुवर दास। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री एवं भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास बाबा बैद्यनाथ की पूजा करने पहुँचे। उनके साथ भारतीय जनता पार्टी के कई कार्यकर्ता भी सम्मिलित थे। उन्होंने कहा कि झारखंड में वर्तमान में भ्रष्टाचार बढ़ गया है, राज्य में अपराधियों का बोलबाला है, अपराधी बेखौफ हो गए हैं, अपराध पर अंकुश लगाने में सरकार का नियंत्रण नहीं है। निजी स्कूलों में बीपीएल बच्चों को दाखिला के लिए हेल्प डेस्क बनेगा। रांची डीसी छवि रंजन की अध्यक्षता में मंगलवार को समाहरणालय सभागार में शिक्षा विभाग से संबंधित समीक्षा बैठक की गई। बैठक में डीसी ने प्राथमिक, मध्य, उच्च एवं प्लस टू विद्यालयों में नामांकन, निजी विद्यालयों में शिक्षा के अधिकार के तहत नामांकन की स्थिति, कस्तूरबा गांधी बालिका आवासीय विद्यालय से संबंधित मामले, मिड डे मील की स्थिति की समीक्षा की। डीसी ने कहा कि निजी विद्यालयों में बीपीएल कोटे से नामांकन लेने वाले छात्रों के लिए सभी स्कूलों में उपलब्ध सीट, नामांकन की प्रक्रिया, एडमिशन के लिए आवश्यक दस्तावेज को लेकर जिला शिक्षा अधीक्षक हेल्प डेस्क बनाए ताकि अभिभावकों को निजी स्कूलों में बच्चों को दाखिला कराने में परेशानी न हो। दलित आदिवासी बेटियों के साथ दरिंदगी जारी, बीजेपी। बीजेपी के प्रदेश प्रवक्ता प्रतुल सहदेव ने कहा कि खूंटी के कर्रा इलाके में एक नाबालिग आदिवासी बच्ची के साथ हुए सामूहिक दुष्कर्म की घटना ने पूरे सिस्टम की पोल एक बार फिर खोल दी है। प्रतुल ने कहा कि इस सरकार के कार्यकाल में पिछले ग्यारह महीना में रेप की घटनाएँ लगातार बढ़ी है। आदिवासी और दलित बेटियों भी लगातार दरिंदगी का शिकार बन रही है। बता दें, प्रतुल ने कहा कि झारखंड में बच्चों के साथ लगातार गैंग रेप की घटनाएँ हो रही है। अब तक इस वर्ष में तेरह सौ से भी ज्यादा बलात्कार की घटनाएँ हो चुकी है, लेकिन सत्ताधारी पार्टी झारखंड मुक्ति मोर्चा और कांग्रेस के नेता चुप्पी साधे रहते हैं।
झारखंड आंदोलनकारी 15 को जिला स्तरीय धरना देंगे। 15 दिसंबर को झारखंड आंदोलनकारी जिला स्तरीय धरना प्रदर्शन करेंगे। वहीं अगले 3 जनवरी को झारखंड आंदोलनकारी दिवस मनाया जाएगा। यह जानकारी मंगलवार को करमटोली में झारखंड आंदोलनकारी संघर्ष मोर्चा की प्रेस वार्ता में मोर्चा के कार्यकारी अध्यक्ष राजू महतो ने दी है। उन्होंने बताया कि आंदोलनकारियों के मान सम्मान व पेंशन की मांग को लेकर पूरे राज्य में जिला स्तरीय धरना होगा। झारखंड में एक सौ इक्यासी नए मरीज की पुष्टि हुई है, जबकि दो सौ सत्ताईस मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। बता दें, राज्य में कोरोना से पाँच लोगों की मौत हुई है। मृतकों में बोकारो से दो, धनबाद से एक, पूर्वी सिंहभूम से एक और सरायकेला से एक मरीज सम्मिलित हैं। झारखंड में मिले नए मरीजों में से रांची से इक्यासी, बोकारो सात, चतरा पाँच, देवघर तीन, धनबाद सात, dumka चार, पूर्वी सिंहभूम अठारह, गढ़वा तीन, गिरिडीह एक, गोड्डा एक, गुमला दो, हजारीबाग पाँच, जामताड़ा तीन, कोडरमा एक, लोहरदगा आठ, पलामू आठ, रामगढ़ तीन, सरायकेला दो, सिमडेगा पाँच, पश्चिमी सिंहभूम से चौदह मरीज मिले हैं। बता दें, इस समय राज्य में कुल सक्रिय केस उन्नीस सौ पैंसठ है, जबकि नौ सौ उनहत्तर मरीज की मौत हो गई है। पीएलएफआई का सब जोनल कमांडर सहित चार गिरफ्तार। रांची पुलिस ने प्रतिबंधित उग्रवादी संगठन People's Liberation Front of India के sub zonal commander Krishna Yadav उर्फ सुल्तान और उसके तीन साथियों को गिरफ्तार किया है, लेकिन मामले में पुलिस की तरफ से पुष्टि नहीं की गई है। गिरफ्तारी को लेकर पीएलएफआई संगठन ने एक प्रेस विज्ञप्ति जारी की है, जिसमें यह लिखा गया है कि अगर जल्द ही उनके साथियों की गिरफ्तारी को सार्वजनिक नहीं की जाती है तो वे झारखंड बंद का ऐलान करेंगे। एड्स उन्मूलन के लिए सरकार प्रतिबद्ध, बन्ना गुप्ता। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने झारखंड एड्स कंट्रोल सोसाइटी की ओर से मंगलवार को विश्व एड्स दिवस के उपलक्ष्य पर आयोजित कार्यक्रम में सम्मिलित हुए। इस अवसर पर दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम की शुरुआत की गई। साथ ही एड्स उन्मूलन की दिशा में कार्य कर रहे संस्थाओं और लोगों को सम्मानित कर हौसला अफजाई किया गया। बन्ना गुप्ता ने कहा कि राज्य सरकार एड्स उन्मूलन की दिशा में विभिन्न कार्यक्रम चला रही है, जिससे झारखंड को शीघ्र ही एड्स मुक्त किया जा सकेगा। बता दें, राज्य में अभी तक पच्चीस हजार सात सौ सत्तावन एच I we संक्रमित मरीज मिल चुके हैं। खूंटी जिला में एनीमिया अभियान चला। एनीमिया मुक्त खूंटी अभियान के तहत मंगलवार को तोरपा व कर्रा प्रखंड में विशेष अभियान चलाया गया। बता दें, इस दौरान तोरपा व कर्रा प्रखंड के विभिन्न ग्रामों में जांच शिविर का आयोजन कर उचित उपचार भी सुनिश्चित कराया गया। गुमला से बाइक चोर गिरोह का पर्दाफाश। गुमला के पुसो पुलिस ने बाइक चोर गिरोह का पर्दाफाश करते हुए गिरोह में शामिल दो लुटेरों को गिरफ्तार कर मंगलवार को गुमला जेल भेज दिया, जबकि पुलिस ने इनके पास से लूटी गई चार मोटरसाइकिल भी बरामद की है। इस मामले को लेकर मंगलवार को पुसो थाना परिसर में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में डीएसपी मनीष चंद्रलाल ने बताया कि थाना क्षेत्र के अंदर पिछले कुछ दिनों से मोटरसाइकिल लुटेरा गिरोह सक्रिय था।
रामगढ़ जिला में प्रत्येक माह की पहली तारीख को जन्मी बच्ची के लिए मनाया जाएगा उत्सव। डीसी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान के तहत रामगढ़ जिला प्रशासन द्वारा नई पहल की शुरू की गई है। इसके तहत प्रत्येक माह की पहली तारीख को सदर अस्पताल और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र आदि में जन्मी बच्चियों के लिए उत्सव मनाया जाएगा। बता दें, इस कार्यक्रम का शुभारंभ मंगलवार को सदर अस्पताल से उपायुक्त संदीप सिंह ने किया। धनबाद में चार व्यापारियों से 50-50 लाख की रंगदारी मांग। धनबाद में चार व्यापारियों से 50-50 लाख की रंगदारी मांग की गई है। बता दें, सीपीआई माओवादी के संगठन पीएलएफआई के नाम पर व्यापारियों को धमकी दी गई है। दक्षिणी छोटा नागपुर और मोहन डिवीजन में पीएलएफआई बड़े दस्ते पर सक्रिय है। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर जांच में जुट गई है। Rrb ntpc और RRC group D exam date जारी। रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष एवं मुख्य कार्यकारी अधिकारी विनोद कुमार यादव ने मंगलवार को बताया कि एनटीपीसी के पैंतीस हज़ार दो सौ आठ पदों के लिए 28 दिसंबर से परीक्षाएं शुरू होगी और मार्च के अंत तक संपन्न होगी। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.